साथ श्रियाकाल, योट्यूब चैनल पंजाबी स्कूल विच थाड़ा बहुत बहुत सागत है आज जैसी CBSC दी किताब साहितिक रंग पाग पहला जोकी नौविज माद्धी है उस विचों एक कहाणी दोदते पुत करांगे इस कहाणी दी लेख खान बचेंत कौर जी कहाणी नू शुरू करन तो पहला मैं तो हनू बचेंत कौर जी दे जीवन ते उना दियां साहितिक प्राप्तियां बारे थोड़ी जे जानकारी देवांगी बचेंत कौर जीदा जनम 8 फरवरी 1940 नू पिंड पड़ो नाबा पंजाब विच होया और एमफिल तक दी उच विध्या हासिल किती ओहो पंजाबी साहित जगद विच एक महान कहाणी काल दे तोर थे जाने जान दे हन ओनना ने दर्जन तो वद कहाणी दियां पुस्तका लिखियां ते ओनना दी कहाणीयां दी पुस्तक क्यारी लोंगा दीनू पंजाब अकादमी पंजाबी अकादमी दिल्ली वलो सर्वत्तम पुस्तक सनमान भी मिलिया कहाणियां तो इलावा उनने नौवल, स्वय जीमनी, सफर नामा ते बाल पुस्त का भी लिखियां उनना दिया बहुत सारी कहाणियां अंग्रेजी, हिंदी ते होर पशामा विच अनुवाध हो चुकिया हैं उनना दिया कहाणियां अजे हे विशय नू पेश कर दिया हैं, जो पाठका दे मान नू टुमब दे हैं टुमब दे हैं मतलब छून दे हैं आज जैसी बचिंत कोर दी कहाणी दुद्ध ते पुथ करांगे इस कहाणी नू कर दे होई सबतो पहला मैं तो हनू इस कहाणी विच जो मुख गल्ला ने कहाणी नू शौर्ट विच सुनावाँगी अते उस तो बाद आपा इस कहाणी दा अभियास हाल करांगे दुद्ध ते पुथ कहाणी दा जड़ा सिरलेख है ओ पंजाब भी दे एक अखान जिस दुद्ध ते पुथ कदी भी किसे को ले ज्यादा नी हुन दे उस तो इंस्पायर होके लिया गया है कि पंजाब विच यह पहला मन्या जानदा सी कि किसे दे कार विच जिनना ज्यादा दुद्ध होवे ते जिनने ज्यादा पुथ होण उनना ही चंग है एक अधी वी इननो गुरेज नहीं करना चाहिए ते इस कहाणी विच असी जिस द पुरग बाबा बारु उस दे पांच पुत्तर है ते इस कहाणी दे अग्ये वद्धे नाल नाल असी देखांगे कि किस तरह आजकल दी सिच्वेशन विच ए पुराणा अखान गल्थ साबित हो जन्द है किस तरह पंच पुत्तरां दा प्यो बाबा बारु दर दर कहाणी नुस नौन निया पहला ते मैं तानू कहाणी दी एक सम्री यानि की दा संखेप चीज सुनावांगी ते उस बादा पैंदा अभ्यास हाल करांगे ते कहाणी दे शुरू विच असी देख देया कि मही मही नेदी पांच तरीख होगी है पर बाबे बारु नू कोई बा नहीं सुन्दे ते ओस तमे अपने किंदे कोल अपने पुत्तर करतार सेंखोल है तो ओस नू हिम्मत कार के क्या वी दिन्दै भी मैं होन बारले कार नहीं जाना मैनू अपने कोल राखला है ते पार करतार जेडा बहुत गुस्षेच प्यो नू केंदा जीजू दा कोई पाईया ने फैंस लाखिता सी कि तो तेज महीन्ये तो वारी ना लसी रोटी दवांगे ती वारी दे मुताबिक तेन महीन्ये देरे थे बापू पूरे होचुक्या ते हून तेननू प्रित्तु दे करे जाना चाहिद है फून बाबा वचारा मजबूर हून अथ सा नू पत प्रित्टु जड़ा उस्दा पुत्तर है उन्दी जड़ी वोट्टी है बन्त वाबे बारु दी बहुत सेवा करती है उन्दे कपडे समे नाल तो उन्दी है चाह पानी दिन्दी है अपने बच्चे नूँ भी कहन दी है कि बजुर्गांदी सेवा करना ले चंगा फाल मिल दे रब भी खोश उन्दे पर फिर वी उन्दी जड़ी बन्त है वो आप बहुत दुखी है क्यों दुखी है क्योंकि उस्दा पती जड़ा परित्तू है वो श्राब भी को अपी है को जदो शामनू कार हो ओन दॉध ता ओन दे लड़ना शुरू कार दी तो किसे न ऑनने अपनी पत्नी नाल लटदा है बच्च्यानू काला करदा है जदो भी कोई उन्दी गालनू उल्टा होन दॉद यानि कि उन्व पल्ट के जवाब दिन दॉदे तो जाके अपने पेओ यानि की बारू दे द्वाले हो जानादा है ते ओंधी मंजी नू ठेड़ा मारके कहनादा है वी होर किनाचेर सानु ये तेरी मंजी पूझनी पवेगी मतलब तु कदो मरेंगा कदो तक सानु तेनू रोटी खवानी पवेगी ए गाल सुन के बाब्बे जोड़ा बारू टू वह बहुत बेष्टी करदा अपने प्योदी ते जड़ा माबा बारू आंधी गल्ला सुन के मिट्टी दा बुत्य बाज़ा जान दा उन्हों दुख भी बहुत उन्दे फेर वो अपने सारे पुत्रां बारे सोच दा तो ना दे बच्चे आं बारे सोच दा ते आखिर ऋनुं प्रीत्तु तो बाद बाब्बे दी बारी तर लोके देखारं जान दी आजनós उन्जेड़न दा पुत्र है साधोल चला जान दाए बाबा बारू उथ्वे की आध लुष्चियन दिलोका चंगा पुत्तर है ते तो लोग का जड़ा अपने प्योजी खुशी रास त्यान भी राख रहा है पर फिर वी उत्थे भी बारू खुश नहीं है क्यों क्यों पता है उन्दी वॉट्टी सिर्फ इस सारा कुश तो लोग के दे डार कारके कर रही है वी उन्हों एलाद है जिवे मैं गुग्गा- थोड़ी हुंदा सिर्फ उस दे डार तो ही उसती पूजा किति जानती है ता उस दी वॉट्टी सिर्फ अपने कारवले तो डार दी ही बाबे दी सेवा कर दी सी जदो कार नहीं हुंदा सी ता हो नूँ कोई ना कोई चुब मिंगल बाब्भूनों कर जानती सी जिमें भी द दूर चला जावे पर उनु पता है भी तलोक के देंदे विच कोई कसूर नहीं है तो ना यह उनूनू कोई जवाब दिन्दा है क्योंकि यो चौन्दा नहीं कि उन्दे कारके उन्ना दे कार वेच कोई लड़ाई होवे फिर मननू तसली दिन्दा भी चलो गल्ठी की कार र भागी उस्टे सारे पुत्र अपने करो चंगे ने पर उनु पता है भी उन्दे बाकी पुत्रा ने गाल नहीं मननी उक्तोवध हिससे लिए कि दूजे नू मरन मारननू त्यार हो जानगे त्यार में सारी जमीन जड़ा द्याला उन्दा पुत्रवार है वो ता कदी भी नह नलका उन्दे कारपा में सारा कोश्या चंगा मीरा पर उस दी नियत फिट्टी होई है उन्दर अंदरी पटवारी नू मेलके सारा कोश्या अनू भी फिर दै इस सारा कुछ सोच के बाब्बेदा रोणा निकल जानदा है एड़ा वड़ा परिवार सी उस दा पेंड़ पुट्टर जानदा है पर होण एही आलतो गी है उन्दी कोई गालवी नहीं सुनदा जोद उन्दी कारवली जी उन्दी सी ता उस पेंड़ ची रहांदा सी ते द्याले नियुदी मन्जी नीरे अले अंदर डाई होई सी नीरे वला अंदर हुन था तूडिया जिथे रखी जानदी है यह पश्वादे खान वड़ा चारा रखे जानदा है पर जदो मार्गी ता उसी मन्जी दावी कोई टिकाना नहीं रहा जदो तो उन्दी कारवली मार्गी उदो तो वचारा धरबदर पट गरे है पहला दूजे वल दोनु कार दिन दै दूजानू तीजे वल प के खा रहा सी कई वरी ओ दुखी हो कि आपड़ी मार चुकी पतनी नूँ केंदा देख पागवंती है तो केंदी उन्दी सी जिन्ने पुत्त बहुते होंगे ओनना ही बहुता सुख मिलेगा बुटाप पेवेच कदे पला किसे नूँ दुद्धते पुत्त भी बहुते लगे ह पर आज जोनू लग रहे है कि उस दे ज्यादा पुत्त होंडा उसनू नुखसान हो रहे है उसनू दर दर पटकना पह रहे है आज उन्दी हालत बहुत खराब है ओपनी कालने केंदा देख मैं कि ना दुख्यां मैंनू रुखी सुखी भी सबनू पारी लग दी है तो पांसो मील दूर है यो है इनि गिलाँ करना की फायदा सुर्णियों करता साल 아니 छ जानदै ता कि सोल्टा बाभं precis करतारे देखार जानने वारी में आतल जानत हैई अंद्रम भूरफ टारे लेकर जानानत खोश हुं तो क्योंकि करतारे देंम की छोटा प्रार है रहे है च पुत्तर एक होनगार के उन्हों किसे बटवारे दार नी किसे बटवारे दी उन्हों कोई याद या कोई लोड नहीं सतां दी ते बाबा बारू भी अपने उस प्राणाल बैठा अपने दुख सुख फोल दा रहनद है उन्हें एथे सानु पतला दा कि जिन्दे जाधा पुत जाधा दुखी हो रहा है तो सगोई कलौते पुत्तर वाला ठीक है क्योंकि उन्हों कोई दार दार ते पटकना नहीं प्यार रहा है ता इस कहाणी नहीं बचिंत कॉरस्वाम एक संदेश दे रही है कि वड़े परिवार्दे माभाब जड़े ने बच्चे नू अपने दे बोज नहीं समय दे पर बच्चे अपने पिता नू रोटी देंदी था उनू था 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 पे दे रहें देने इसलिए बापवा बारू सोई दा है कि दुद दे पुत्तर ने फिट्टन लगया करी देर निलोंदे फिट्टन लगया वदला खराब होन लगया वी करदे भी खर रने खरो वी किर्टन ल anticipम हो अनु ना संबालना इस पहानी देरा मुख विशा है और बच्चेव कहानी दा अबयासाल करें अबयासओ मसथ्टम प्रशन उत्तर दोद्टे पुत सब कहानी वीच बाबे बारू दे किने पुत्तर होन इस दा सभी बारू दे पुत्तर हैadata बापु अपने मांदी गल किस नू दसता है इस कहानी विच बापु अपने मांदी गल अपने छोटे प्रानू दसता है तीसरा प्रशन है मादे मरंतो बाद पुत्रा ने की फैंसला कीता मादे मरंतो बाद पुत्रा ने फैंसला कीता कि ओपंजे प्रा वारी नाल बापु रोटी देंगे चौथा प्रेशन है बाबे बारु प्रती उस्जे प्रितु पुत्तरदा के हो जया विहार है इस दा उतराएगा प्रितु श्राब भी सी श्राब पी के ओ अपनी कारवाली बच्चियां अते बारु सार्या नू अवातवा बोलदा है उस दिया गल्ला सुनके बाबा मिट्टी जया हो जान्दा है इस विच आकरी प्रेशन है इस कहानी दे सिरलेख तो की पाव है ता इस दा उतरासी लिख सक्दे हाँ दुद्दे पुत्त ज्यादा होना खुशाली दा प्रतीक मन्या जान्दा है पर इस कहानी विच ज्यादा पुत्ता दा प्यों बारू रूलदा है तो एक पुत्त वाला उस दा प्राखुश है बारू अपने पुत्ता दी तुलना फिट्टे होए दुद्दनाल करदा है ता इस तो बाद साड़े कोल अग्गे हान आव कुझ होर करिए जिस विच की value-based यानि की नतिक अद्रा गेमतावले प्रेशन है जेड़े की तुसी आप उत्तर लिखने है जिस विच पहला है तुसी आपने मापयां ले की करना चौन दे हो ता तुसी दसना है की तुसी आपने मापयां ले की की करना चौन दे हो उन्दे बारे लिखना है अगला प्रशन है आजकल माप्यां ते बच्चेंच वाद रही दूरी दे कारण दसुत तो केड़े कारण है कि बच्चेंच दूरी वाद रही है एक ता टेकनोलोजी और कारण एक दूजेना समा काट बिता रहे हन दूसरा पैसा जादा पर मुख रोशनी पहुंता इक लेख लिखो कि अजकल एह हो रहा है कि नुक्लियर फैमिली बान रहे हैं जिदे सिर्फ हस्मेंड वाइफ तुम दे बच्चे रहे ने तो उन्हां दे बजूर्ग मां पे उन्हों नाल रखंदर रिवास खटदा जा रहे है उन्हां दी बेकदरी हो ल सब्सक्राइन फैञें? बहुत सरी इंकटना हो रही हैंने उन्दे बारे डिप्टी कमिश्णर ने तो सी पत्तर लिखना है कि किस तरह उना दिस रुख है जवादा किता जा सकता है इस तो अगला प्रशन साथे कोल है वचन बदलो जिस विच पहला है कपड़ा इस वचन बदलेगा कपड़े तारा दा तारे मंजी दा मंजिया बिस्तरा दा बिस्तरे जमीन दा जमीना बच्चा दा बच्चे गल दा गला तनखा दा तनकाहा तांद दा तनदा ते चोनवी दा जोन मियां अगले है हेट लिखे बाऊ अर्थक शब्दा दे वाक बनाओ तथा अनुशाबद दिते गईने इन दे तुसे बाऊ अर्थक वाक बनाओने कि एक शब्द दे अलग-लग अर्था वाले वक्रे वक्रे वाक ताईस विजी जेमें पहला शब्द है दर्वाजा मैं दार खोल लिया एक दर्बार असी राबदे दारते मत्था टेक या तीसरा है फाल नतीजा चंगे कामदा फाल चंगा ही हुंदा है ते एक फाल खान वाल आज मैं आमदा फाल खादा अगे है वड़ी वड़ी दा एक हुंदा है वड़ना असी कानक दी फसल क्लर्क ने वड़ी लईक, अगे हैं वांड वंड ना यानिकी असी मिठाई वंड रहे हां, ते एक हुंदा वांड वडे में जड़ा पशुवनू चारा पाया जन्द, उसमिच वडे में जड़े पाया जन्द हां, बंदे ने मज्जानू वांड पाया, इस्तो बाद साडेको अगे हैं, हेड लिखे वाक का विच्चों लकीरे किर्या विशेशना दी, किसमा दसो, ता तुसी यह ना विच्चों किर्या विशेशन लबने हैं, पहले वाक विच उस दी एक हाल सोल आने ठीक सी, कोई भी किर्या विशेशन नहीं है, उस सबाद है तो लोक का अंदर ही ब अगला वाख है उसता पंजवा पुत्तर नौकरी लेई दूर गया होया सी दूर है परिमान वाचक किर्या विशेशन ते आखरी वाख है गल्ला करदा करदा ओ अचंचेत रोपया अचंचेत है काल वाचक किर्या विशेशन इस तो बासाद अगला है हेट लिखे वाखका दित्ते शब्द किया किर्या पुत्तर ने पिता नौ पाणी प्याया प्याया किर्या है बाबा तु सारी उमर साडेली कुछ नहीं बनाया बनाया किर्या है पत्नी दे मरन मगरों बाबे दी देख पाल होनी चाही दी सी ता इस विच किर्या है होनी चाही दी सी ते आखरी है बाबे ने पुत्तर नू आशिर्वाद दित्ता यानि कि दित्ता शब्द चड़ा है वो किर्या है इस तो अगे है है हेट लिखे वाका नू वर्तमान काल विच बदलके लिखो तो अनू जो वाक दित्ते गए हान तुसे वनान वर्तमान काल च लिखने है वर्तमान जनी कि present tense जिस विच पहला है विद्या हुन उसनल खासी ओखी होके बोल दी सी अगे है करतारे ने बापुनू प्रीतु दे कारजानली क्या दिता है बाबे दिया गाल सोलाने ठीक सी तो लोक का बापु दे बुडापे नू रूलदा नहीं देख सकदा सी इस दा बनेगा रूलदा नहीं देख सकदा है तो दियाले दे का राप्दा दिता सब कुछ सी इस विचाएगा सब कुछ है तो यह काफी सोखे सी बनों और इस दिन आरी साड़ा इस पार्ट दा अभ्यास खतम होंदा है मैंनू उमीद है कि तो आनू पार्ट भी समझ आ गया ते अभ्यास भी हल करना कोई हूं मुश्किल काम नहीं है तो अड़े ले तो अड़ा अगला पार्ट लेके मेरा मंदीप को बहुत जल्दी हाजिर होंगी उद्ध तक इस वीडियो नू लाइक शेर जरूर करेओ ते मैंनू को मेंटा मेंच दसेओ कि तो आनू ए पार्ट किस तरहांदा लगया हुन देओ इजाज़त तानवाद